नमस्कार दोस्तों, आशा रखता हूं कि आप और आपके परिवार वाले अपने घर पे स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। Myself Bhavin Shah from Sahas Institute of Commerce, your own personalized high-tech digital classes for company secretary and all other commerce courses, providing excellent education at lowest fees. दोस्तों, आज के सेशन में मैं company secretary course का जो सेकंड लेवल है CS Executive, उसके बारे में बात करने वाला हूं। और जो CS Executive है वो दो मॉड्यूल में डिवाइडेड है, Module 1 एंड Module 2, जिसमें से Module 1 में से पहले चार पेपर निकल के आते हैं, जिसके मैं आपको नाम बता दूं यहां पे। पहला है JIGL, दूसरा है कंपनी लॉ, तीसरा है SBEC and चौथा है टैक्स लॉ। हालांकि यहां पे हम लोग इन सब्जेक्ट के बारे में डिटेल में डिस्कशन नहीं करने वाले हैं, इसके लिए एक अलग सेशन है। हमारा आज का जो सेशन है वो स्पेसिफिकली हमारे Module 2 का ओरिएंटेशन है, जो कि कंपनी सेक्रेटरी का सेकंड लेवल CS Executive का ही पार्ट है। तो CS Executive में दो मॉड्यूल आते हैं, पहला Module 1 और दूसरा ये Module 2। तो Module 2 में कौन कौन से सब्जेक्ट आते हैं वो मैं आपको बता दूं। तो Module 2 में भी आपको Module 1 की तरह ही चार सब्जेक्ट आने वाले हैं। पहले चार पेपर एग्जीक्यूटिव के Module 1 के होते हैं, उसके बाद पांचवा जो पेपर होता है जो कि सेकंड मॉड्यूल के हिसाब से देखें तो पहला वो है हमारा कॉर्पोरेट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग, जिसको हम शॉर्ट में CMA कहते हैं, कॉर्पोरेट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग। ये दोस्तों प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है और इसकी एग्जाम MCQ पैटर्न पे रहने वाली है। तो इसके अंदर आपको डिटेल में आंसर्स नहीं लिखने हैं, यहाँ पे आपको MCQs आएंगे जो कि आपको चार ऑप्शन में से सही वाला ऑप्शन टिक करना है। जबकि सिक्स्थ नंबर का जो पेपर होगा वो है हमारा securities law and capital market, जिसको कि हम लोग SLCM के नाम से भी जानते हैं। और ये हमारा थ्योरी सब्जेक्ट है जिसका पेपर डिटेल में डिस्क्रिप्टिव फॉर्मेट में आपको लिखना होगा, मतलब पूरे आंसर्स लिखने होंगे, यहाँ पे ऑब्जेक्टिव नहीं होगा। इसी तरह से हमारा पेपर नंबर 7 जो कि है EBCL यानी कि economic business and commercial law. और दोस्तों ये वाला सब्जेक्ट भी हमारा थ्योरी सब्जेक्ट है जिसकी भी एग्जाम अपने को डिटेल में लिखनी होगी, यानी कि डिस्क्रिप्टिव आंसर्स लिखने होंगे, ऑब्जेक्टिव नहीं होंगे। और हमारा आखिरी पेपर नंबर 8 जिसका नाम है financial and strategic management FSM, ये सब्जेक्ट जो है दोस्तों ये हमारा प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है और इसकी एग्जाम MCQ फॉर्मेट में होंगी, मतलब MCQs आएंगे और आपको सही वाला आंसर टिक करना होगा। याद रखना दोस्तों कि ये जो MCQ की पैटर्न वाला पेपर है, यानी कि हमारा पेपर नंबर 5 और पेपर नंबर 8, इसके अंदर नेगेटिव मार्किंग सिस्टम भी है। मतलब कि कोई स्टूडेंट बिना तैयारी करे ऐसा सोचेगा कि चार में से कोई भी हम लोग टिक मार्क करके आ जाएंगे, सही हुआ तो अच्छा, तुक्का लग गया, गलत हुआ तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बट नहीं दोस्तों, यहां पे अगर आपने गलत टिक किया है तो आपके 25% मार्क्स नेगेटिव जाएंगे। तो यहां पे नेगेटिव मार्किंग का प्रोविजन है, तो हमें कुछ भी बिना सोचे समझे तुक्का नहीं लगाना है, समझ के आंसर टिक करने होंगे। पर यहां पे मैं सबसे अच्छी बात जो कि स्टूडेंट्स को जान के बहुत खुशी मिलेगी वो बता दूं कि जो CS Executive का मॉड्यूल 2 है उसका स्टडी कंटेंट कंपैरेटिवली मॉड्यूल 1 से इजी है। क्या कहा मैंने? मॉड्यूल 2 का स्टडी कंटेंट मॉड्यूल 1 की कंपैरिजन में काफी इजी रहेगा।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
अभी दोस्तों सेकंड मॉड्यूल कंपैरेटिवली इजी लगेगा, इसका मतलब ये नहीं है कि बिना तैयारी के वो क्लियर हो सकता है। यहां पे अगर हम लोग प्रॉपर सिस्टमेटिक तरीके से तैयारी करेंगे तो ये इजी लगने वाला है। तो इसके लिए Sahas Institute की क्या स्टडी सिस्टम रहेगी जिससे कि सभी लेवल के स्टूडेंट्स को हम बेहतरीन से बेहतरीन लेवल पे प्रिपेयर कर पाए और सेकंड मॉड्यूल की एग्जाम आप सब लोग सक्सेसफुली दे सको। तो सबसे पहले तो जो हम लोग करने वाले हैं वो सारी चीजों को आप समझ लो ताकि आपको आइडिया आ जाए कि हमारी टीचिंग पैटर्न क्या रहेगी। तो यहां पे जो पेपर एमसीक्यू वाले हैं, यानी कि paper number 5 corporate and management accounting and paper number 8 financial and strategic management, जिसके अंदर अब यहां पे एमसीक्यू वाली एग्जाम है, देखो आप, तो इसमें एमसीक्यू कहीं से भी आ सकते हैं। तो हम लोग आपको इंस्टीट्यूट की जो बुक्स है वही पूरा डिटेल में अच्छे से कॉन्सेप्ट करवाएंगे, क्योंकि कोई भी लाइन से कोई भी टॉपिक पे एमसीक्यू बन सकता है। तो यहां पे मैं हम आपको जो सारी इंस्टीट्यूट की बुक है वो डिटेल में करवाएंगे और एक्स्ट्रा प्रैक्टिस के तौर पे हम लोग आपको बढ़िया लेवल का मटेरियल प्रोवाइड करेंगे जिससे कि हम लोग एमसीक्यू की प्रैक्टिस कर सके। देखो आपको इंस्टीट्यूट की बुक में से हम लोग डिटेल में कॉन्सेप्ट समझाएंगे और एमसीक्यू का अलग मटेरियल मिलेगा जिससे एमसीक्यू की प्रैक्टिस होगी। जो हमारा सिक्स्थ और सेवंथ नंबर का सब्जेक्ट है, यानी कि एसएलसीएम एंड ईबीसीएल, जो कि दोनों ही थियरी सब्जेक्ट है, इसके अंदर हम लोग आपको best of the best study material provide करेंगे जिसमें से आपको सारी की सारी पढ़ाई करवाई जाएगी, जिससे कि आप लोग बहुत अच्छे से सभी कॉन्सेप्ट को क्लियर कर सको और एग्जाम में भी लिख सको और जिसके मार्क्स भी मिले। पर हाँ दोस्तों, एग्जाम में लिखने के लिए यहाँ पे रेगुलर राइटिंग प्रैक्टिस भी बहुत जरूरी है। देखो एमसीक्यू वाले में आपको डिटेल में राइटिंग प्रैक्टिस की जरूरत नहीं रहेगी, बट जो डिस्क्रिप्टिव पेपर है उसमें आपको राइटिंग प्रैक्टिस की जरूरत रहेगी। तो यहां पे हम लोग रेगुलर हमारे सेशन में राइटिंग प्रैक्टिस के भी पार्ट रखने वाले हैं। और इसके लिए बहुत जरूरी है कि रेगुलर आपका स्टडी रहे, जो कि ऑफलाइन या ऑनलाइन क्लासेस हम दोनों प्रोवाइड करने वाले हैं। ऑफलाइन में भी हमारे most advance and hi tech classes है और ऑनलाइन में भी आप कहीं से भी मोस्ट एडवांस लेवल पे हाईटेक सिस्टम पे आपको ऐसा ही लगेगा जैसे आप हमारे स्मार्ट डिजिटल क्लासरूम में हो और आपकी सारी पढ़ाई हो पाएगी। बट हाँ दोस्तों, मैं प्रोफेशनल कोर्स पे हमेशा ये सजेस्ट करता हूं कि अगर हो सकता है और आप हमारे ऑफलाइन क्लासेस में आ सकते हो तो सबसे अच्छी बात है, पर अगर आप कोई कारण सर हमारे क्लासेस तक नहीं पहुंच सकते हैं तो ऑनलाइन क्लासेस भी आपको मिलेंगे। इसके साथ साथ आपको Sahas Smart Studies App का फुल एक्सेस मिलेगा, जिसमें आपको सभी के सभी टॉपिक, सभी के सभी लेक्चर्स बहुत ही एडवांस लेवल पे मिलने वाले हैं।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
अभी ये अच्छी पढ़ाई के साथ साथ प्रॉपर टेस्ट की भी बहुत जरूरत रहती है। तो हमारे जो एमसीक्यू वाले आपके पेपर्स है उसमें आपको एमसीक्यू के अनलिमिटेड सेल्फ टेस्ट आएंगे, जिसके अंदर हम लोग चैप्टर वाइज टेस्ट कंडक्ट करेंगे, जिसका रिजल्ट भी आपको इंस्टेंट मिल जाएगा। उसकी भी सिस्टम हमने डेवलप की हुई है। तो चैप्टर वाइज आप अनलिमिटेड टाइम टेस्ट दे पाओगे, जिसका रिजल्ट भी आपको इंस्टेंट मिलेगा। तो आपको चैप्टर वाइज आपकी प्रिपरेशन कैसी है उसका डिटेल में आइडिया आ जाएगा, और जो चैप्टर वीक है उसके ऊपर और प्रैक्टिस हो सकती है। ऐप में से आप और अच्छे से सेशन देख सकते हो, प्रैक्टिस कर सकते हो और फिर से टेस्ट दे सकते हो। अनलिमिटेड टाइम टेस्ट होंगे, हर एक टेस्ट में आपको अलग अलग क्वेश्चंस मिलेंगे, तो बढ़िया लेवल की प्रैक्टिस होगी। इसके साथ साथ जो हमारे डिस्क्रिप्टिव पेपर है एसएलसीएम एंड ईबीसीएल, इन दोनों के अंदर आपके वीकली राइटिंग टेस्ट होंगे, क्योंकि ये डिस्क्रिप्टिव पेपर होता है तो इसके डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होंगे। इसके साथ साथ एग्जाम के टाइम पे अच्छी प्रिपरेशन करने के लिए आपको best revision notes and material provide करेंगे, और ये सारा का सारा सिलेबस बहुत ही अच्छे से वेल इन एडवांस कंप्लीट होगा। माइक्रो प्लानिंग करके हम लोग पढ़ाते हैं, तो आपका शेड्यूल के हिसाब से अच्छे से सिलेबस खत्म होगा, रिवीजन होगा, आपके डाउट सॉल्विंग सेशंस रखे जाएंगे, अनलिमिटेड टेस्ट होंगे, डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होंगे। मतलब बहुत ही अच्छे से हम लोग आपका ये पूरा मॉड्यूल टू करवाने वाले हैं, जिससे कि बहुत ही बढ़िया लेवल का आउटकम मिल सके।
रुको जरा, सबर करो।
पर दोस्तों ऐसा तो है नहीं कि अगर टीचर्स ही सब कुछ अच्छा करवाएंगे तो रिजल्ट आ जाएगा। यहाँ पे आपको स्टूडेंट्स को भी तो बेहतरीन प्रिपरेशन करनी होगी, तो इसके लिए हमारी क्या रिक्वायरमेंट्स है जो कि आपको फुलफिल करनी है वो भी जरा ध्यान से समझ लो। तो यहाँ पे हर एक स्टूडेंट हर एक लेक्चर को रेगुलर अटेंड करेगा, मोस्टली ऑफलाइन ही करना है, बट अगर कोई सिचुएशन है तो आपको टेंशन नहीं लेना है, बहुत ही एडवांस लेवल पे ऑनलाइन एजुकेशन भी हमारा आपको मिलता ही रहेगा। तो हर एक लेक्चर को आपको रेगुलर अटेंड जरूर से करना है।
दूसरा, आपको Sahas Smart Studies App का कंप्लीट एक्सेस मिलने वाला है, तो एप्लीकेशन का best of the best use आपको करना है रेगुलरली, उसमें से सारी चीजों को देखना है। भले आपने रेगुलर ऑनलाइन लेक्चर में या ऑफलाइन लेक्चर में पढ़ लिया हो, फिर भी आप ऐप का कंप्लीट एक्सेस का इस्तेमाल करोगे, उसमें से फिर से सेशंस देखोगे ताकि आपकी बढ़िया लेवल की प्रिपरेशन हो सके। Read each and every topic as soon as we taught that topic in the class. मतलब जैसे ही टॉपिक खत्म होता है, हर एक टॉपिक को आपको पढ़ना है, पढ़ना बहुत जरूरी है। और जो डिस्क्रिप्टिव पेपर्स होते हैं उसमें लिखना भी है, वो तो हम लोग आपको राइटिंग प्रैक्टिस करवाएंगे ही। देखो वही है, do proper writing practice in descriptive papers, जो कि हम लोग क्लास में ही करवाएंगे। Attempt every test with sincere and dedicated preparation. Mostly test को स्टूडेंट्स इग्नोर करते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। हर एक टेस्ट को अपनी best of the best preparation के साथ अटेम्प्ट करना है। और हमारे कोचिंग के अलावा एक्स्ट्रा, और वो भी रेगुलर बेसिस पे आपको 3 से 4 घंटे की पढ़ाई घर पे या कहीं पे भी, आप लाइब्रेरी फैसिलिटी का इस्तेमाल करते हो या स्टडी रूम में या अपने घर पे कहीं पे भी, पर क्लासेस के अलावा एक्स्ट्रा रेगुलर बेसिस पे 3 से 4 घंटे की पढ़ाई आपको करते रहना है। और अगर ये सारी चीजों को आप अच्छे से फुलफिल करते हो तो आपकी एग्जाम बुरी जाए या आपका पेपर गलत जाए या आप एग्जाम में फेल हो जाओ, वो तो
हो नहीं सकता, हो नहीं सकता, हो नहीं सकता।
तो आई होप दोस्तों कि ये सारी बेसिक चीजें आपको समझ में आ गई होगी। हमारी CS Executive के सेकंड मॉड्यूल की बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं, तो उसमें आप और अगर आपके कोई फ्रेंड्स है जो भी CS Executive पढ़ना चाहते हैं तो वो सब Sahas Institute या Sahas Smart Studies App को जरूर सब्सक्राइब करें, जहां पे बेस्ट क्वालिटी का education lowest and most affordable fees पे अवेलेबल है और क्लास में भी आपको most advance and high tech classes का एक्सपीरियंस मिलने वाला है। तो आपका अगर एडमिशन बाकी है या आपके कोई फ्रेंड्स है जो कि CS Executive के लिए Sahas Institute के साथ पढ़ाई करना चाहते हैं और बेस्ट एजुकेशन का एक्सपीरियंस करना चाहते हैं, तो आज ही हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। और इसी तरह के और एक्स्ट्राऑर्डिनरी एजुकेशन कॉमर्स स्ट्रीम में कोई भी कोर्स के लिए आप या आपके फ्रेंड्स या सीनियर या जूनियर या छोटे या बड़े भाई बहन लेना चाहते हैं, चाहे 11 12th कॉमर्स गुजराती या इंग्लिश मीडियम के लिए हो, एमएस यूनिवर्सिटी का F Y S Y T Y B Com हो, सीए या सीएस के लिए, तो Sahas Institute इन सब में ऐसा ही एडवांस और हाई टेक एजुकेशन प्रोवाइड करता है और वो भी लोवेस्ट फीस पे। तो आज ही Sahas Institute के साथ जुड़े और हमेशा मुस्कुराते रहे, सीखते रहे, आगे बढ़ते रहे। गॉड ब्लेस यू ऑल। जय हिंद।